तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ complete introduction for class 11 economics. इसमें हम लोग बात करेंगे Microeconomics और स्टैटिस्टिक्स का कंप्लीट इंट्रोडक्शन कि हमें कौन-कौन सी चीज़ों पर ध्यान देना है और कौन-कौन सी चीज़ें क्या कर सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। जो बच्चे अभी क्लास 11 में आए हैं, मतलब 2025 का 11th का एग्जाम देने वाले हैं, तो आइए बिना टाइम वेस्ट करे जल्दी से हम लोग समझते हैं कि क्लास 11th में हमें माइक्रो और स्टैटिस्टिक्स में कौन-कौन सी चीज़ें पढ़नी है और कौन-कौन सी चीज़ें नहीं पढ़नी है। तो आइए स्टार्ट करते हैं।
तो जैसा कि मैंने आपको समझाया कि इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट इंट्रोडक्शन करेंगे किसका, Economics का, चाहे वो Microeconomics हो चाहे वो स्टैटिस्टिक्स हो, ठीक है। और यहाँ पे ज़्यादातर जो हम टॉपिक्स कवर करेंगे वो एनसीईआरटी की बुक से कवर करेंगे, लेकिन आपके पास संदीप गर्ग है, आपके पास वीके ओरी है, आपके पास सुभाष दे है या किसी भी पब्लिकेशंस की बुक है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो आइए बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं एक बार इंट्रोडक्शन क्लास 11 की Economics का। सबसे पहले हम सब जानते हैं हमें 80 मार्क्स का फाइनल एग्जाम देखने को मिलेगा, जिसमें 40 की आपकी आएगी स्टैटिस्टिक्स और 40 की आएगी आपकी Microeconomics, और 20 मार्क्स जो होते हैं वो आपके होते हैं प्रैक्टिकल के, तब जाके बनते हैं आपके 100 मार्क्स, ठीक है। तो इस बार 24-25, मतलब जो बच्चे 25 का एग्जाम देने जा रहे हैं क्लास 11 के लिए, तो इसमें थोड़ा सा CBSE ने चेंजेस कराए। क्या चेंजेस कराए वो देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले इन्होंने बात करी है स्टैटिस्टिक्स की, वो आपको 40 मार्क्स को देखने को मिलेगी, और यहाँ हमने बात करी है Microeconomics की, वो भी हमें 40 मार्क्स को देखने को मिलेगी। तो हो जाते हैं 80, उसके बाद 20 मार्क्स आपके बनते हैं प्रैक्टिकल के, तो जाके बनते हैं आपके पूरे 100 मार्क्स, ठीक है। पेपर आपका वही 3 घंटे का होगा जैसे पेपर होते हैं। अब चेंजेस करा क्या है इन्होंने, पहले क्या होता था, पहले रिटर्न वाले क्वेश्चन मतलब थ्योरेटिकल ज़्यादा क्वेश्चन आते थे बोर्ड्स में, आपके बोर्ड्स में भी और क्लास 11, बट अब की बार CBSE ने रिमेम्बरिंग वाले क्वेश्चन 44% कर दिए हैं, अप्लाइंग मतलब टेक्निक्स लगाने वाले क्वेश्चन आपके कितने कर दिए हैं, 18 मार्क्स के कर दिए हैं, और एनालिसिस, इवैल्यूएशन और क्रिएटिंग वाले क्वेश्चन 18%, 18 मार्क्स के कर दिए हैं। तो टोटल आपका बनता है 80 मार्क्स। तो मतलब जो बच्चे रटते हैं उनके लिए चीज़ें थोड़ी सी अब टफ होने वाली हैं, आपको चीज़ें समझनी पड़ेंगी। एमसीक्यूज़ और असर्शन रीज़न अगर आपको अच्छे से सॉल्व करने हैं तो आपको Economics का कंप्लीट बेसिक्स, मैं फिर से बता दे रहा हूँ, जब तक आपको बेसिक्स क्लियर नहीं होगा आप असर्शन, रीज़न और एमसीक्यूज़ और केस बेस्ड क्वेश्चन नहीं कर पाएँगे। तो इसीलिए अपने बेसिक्स को सबसे पहले बहुत अच्छे से समझना शुरू करो। इसका एक ही तरीका है, कोई भी इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, बस आपको क्या करना है, आपको बेसिक्स अच्छे करने के लिए स्टार्टिंग से from the chapter number 1 आपको अच्छे से चीज़ें समझनी पड़ेंगी। और जो जो टीचर आपको समझा रहा है, चाहे वो किसी क्लास में समझा रहा है या आपको यूट्यूब चैनल देख रहे हैं या कहीं से भी पढ़ रहे हैं, तो बेसिक से पढ़ें। बेसिक मतलब उसको बहुत ध्यान से समझें कि ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है, उसके पीछे रीज़न क्या होगा और उसके पीछे इकोनॉमिकली इफेक्ट क्या पड़ेगा हमारी कंट्री पे, ठीक है। तो ये बहुत ही सिंपल है, ज़्यादा टफ नहीं है, बस आपको अपने बेसिक्स स्ट्रॉन्ग करने हैं और बेसिक तभी स्ट्रॉन्ग हो पाएंगे जब आप चीज़ों को अच्छे से दिमाग लगा के समझेंगे, ठीक है। तो इसके बाद ये आपकी Microeconomics के, जैसे मैंने आपको बताया, माइक्रो आपको 40 मार्क्स को देखने को मिलेगी, जिसमें आपको देखने को मिलेंगे चैप्टर नंबर 13। ये 13 चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं। इन 13 चैप्टर्स में से ही आपका बोर्ड्स में, मतलब क्लास 11th में आएगा। तो स्टार्टिंग के ये 3-4 चैप्टर्स तो आप बहुत ध्यान से पढ़ें, क्योंकि अगर ये 4 चैप्टर्स आपने अच्छे से पढ़ लिए तो आने वाले चैप्टर्स ऑटोमेटिकली आपके रिलेट इससे होते हैं। इसीलिए ये 4-5 चैप्टर्स बहुत बेसिक हैं और ये 4-5 चैप्टर्स को आपको बहुत अच्छे से दिमाग लगा के पढ़ना है। तो यही बेसिक्स है जो मैं आपको समझा रहा था, ये दीज ऑल 5 और 6 चैप्टर्स, ठीक है। तो माइक्रो में सिंपल से आपके 13 चैप्टर्स हैं। उसके बाद अगर हम स्टैटिस्टिक्स की बात करें तो स्टैट्स में अगर आप देखेंगे तो स्टैट्स में देखिए, स्टैट्स में total number, number of chapters 12 है। तो टोटल नंबर ऑफ चैप्टर्स 12 है, जिसमें क्या है आपका, इसमें केवल आपको केवल और केवल स्टैटिस्टिक्स का पोर्शन देखने को मिलेगा। स्टैटिस्टिक्स में बेसिकली क्या होता है, स्टैट्स समझने के लिए आपको थोड़ा सा न्यूमेरिकल्स पोर्शन देखने को मिल जाता है, जो जैसे हमने क्लास टेंथ और नाइन्थ में पढ़ा था, मीन, मीडियन, मोड, कोरिलेशन, तो वही सब चीज़ें हैं उसको, लेकिन थोड़ा सा इन्होंने अपग्रेड कर दिया है। इतना भी टफ नहीं है, आप एक बार बस स्टैटिस्टिक जो है वो आपके प्रैक्टिस पे डिपेंड करता है, और जो नुमा-, आपका Microeconomics का पोर्शन है वो डिपेंड करता है आपका लर्निंग पावर पे। तो स्टैट्स आपका बे-, कितना हो गया, न्यूमेरिकल बेस्ड हो गया, और न्यूमेरिकल बेस्ड आप कभी अच्छे से कर सकते हैं जब आपको प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा आप करेंगे। अगर ऐसा नहीं है आपको मैथ्स नहीं आती है तो आप स्टैटिस्टिक्स नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे केवल और केवल स्टैटिस्टिक्स में कंप्लीट होगा प्लस माइनस डिवाइड मल्टीप्लाई, बस ये 4-5 चीज़ें यूज़ होंगी और आपको कुछ फॉर्मूले याद करने हैं स्टैटिस्टिक्स में जो आपके आप हमेशा याद करते आए हैं, ठीक है। तो ये भी हमें 40 मार्क्स का देखने को मिलेगा जैसा मैंने आपको समझाया, और 40 की आपको Microeconomics देखने को मिलेगी, तब जाके आपके बनेंगे 40 प्लस 40 प्लस 20 का प्रैक्टिकल, तब जाके आपको बनेंगे 100 मार्क्स। तो this is all about Microeconomics and this is all about statistics, ठीक है। और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आप मेरे साथ बन जुड़ सकते हैं मेरे YouTube channel the Economics Hub, और मुझे आप फॉलो कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम पे। और मैं आपको समझा देता हूँ हाथों हाथ, इस चैप्टर में और इस वीडियोस में, सीरीज़ में हम लोग चैप्टर नंबर 1 को एपिसोड्स में और सारे ही चैप्टर्स को एपिसोड्स में डिवाइड करेंगे। जैसे एक बार मैं आपको ओवरव्यू दे देता हूँ, यहाँ पे मैंने चैप्टर 1 के कुछ पीपीटीज बना रखे हैं जो हम आगे आने वाली वीडियोस में समझेंगे। सबसे पहले उसका इंडेक्स को समझेंगे, इंडेक्स में क्या-क्या चीज़ें हमें पढ़नी है। उसके बाद हम इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे, क्या Economics होता है, क्यों Economics पढ़ते हैं, क्या स्कैरसिटी होता है। तो इसी तरह से हम सारे चैप्टर्स को कवर करेंगे। और अगर आपको इनकी पीडीएफ चाहिए कि ये कैसे नोट्स बनते हैं, कैसे क्या होता है, आपको कंप्लीट पीडीएफ एनसीईआरटी की मेरे इंस्टाग्राम चैनल पर मिल जाएगी। आप मुझे डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, मैसेज करके भी वहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। तो this is all about the introduction of micro and statistics. आप मेरे साथ बने रहें, मुझे सब्सक्राइब करें, फॉलो करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर नंबर 1 के साथ। Thank you so much.